So hi everyone, this is Samir आज का वीडियो काफी important होने वाला है especially आप सभी students के लिए वीडियो काफी useful होने वाला है आज इस वीडियो में हम लोग एक important topic पर discuss करने वाले आप सभी students के लिए मैं काफी time से सुच रहा था कि एक ऐसा webinar अरेंज किया जाए ऐसा एक webinar conduct किया जाए जहाँ पर आपको engineering से related A to Z information आपको बता चले जैसे आपको first year में कैसे preparation करनी चाहिए second year में कैसे preparation करनी चाहिए placement के लिए कैसे preparation करनी चाहिए internship के लिए कैसे apply कर सकते हो ये बहुत सारी चीजे एको engineering चार साल में आपको डेर सारी opportunities आपको मिलने वाली है इन सारी opportunities को आप कैसे grab कर सकते हो कैसे utilize कर सकते हो इन सब के बारे में आपके पास एक जब structural format में सारी information होती है then definitely ये सारी चीजे आपके लिए काफी useful होने आली है as per your career expect भी अगर हम लोग देखेंगे तो आपके career के लिए भी काफी important होने आली है ये सारी चीजे तो इसी webinar से related सारी detail information जो है माँ आपको इस video में provide करने आला हो video को start करने से पहले description box में आपको इस webinar की registration की link मिल जाएगी वहाँ से जो आप registration कर सकते हो link आपको description box में available कर दी गई है वहाँ से आप अभी register कर लो ठीक है अभी हम लोग video को start करते है तो इस webinar में क्या-क्या चीजे होने वाली है और क्या impact होने वाला इस webinar का ये सारी चीजे अभी हम लोग देखेंगे बट अभी आप सभी students मुझे ये बताओ जब तक आप 12 में पढ़ रहेते तो आपका aim था कि हमें एक अच्छा college मिले एक tier 1 college मिले या फिर एक अच्छी university मिले ऐसा आपका aim था ठीक है उस aim को लेके आप जो है competitive exam के लिए preparation कर रहेते J.E. के लिए या फिर C.E.T. के लिए आपको पता है वहाँ पे placement जो है उतने अच्छे नहीं होते है Around 4-5 life का average package मिलता है Even tier 1 colleges में जो highest package होता है वो सिर्प 1-2 student को ही मिलता है बाकी जो average package है that is 7-8 lakh Tier 1 college का भी यही हाल है तो अगर आप चाहते हो कि एक अच्छी high profile job लो या फिर एक dream job लो जहां पर आपको एक अच्छा package मिले 20-24 लाग का package मिले 20-24 लाग LPA का package मिले तो उसके लिए आपको कैसे preparation करनी चाहिए from the first year itself यह सारी चीजे यह सारी information जो आपको इस webinar में बता दी जाएगी अब यह webinar कोन conduct करने वाला इस webinar में speaker को ने आगे आपको पता चलेगा they are from IITN आगे सारी details आपको मिल जाएगी तो सबसे पहले है कि आपको engineering studies के बारे में बता दिया जाएगा कि आपको engineering studies कैसे करनी चाहिए और मैं बता दूँ कि यह webinar जो है free of cost है आप जो है इस webinar को अटेंड कर सकते हो आपने दोस्तों के साथ भी लिंक को शेयर कर सकते हो वह भी आपके friends भी जो है इस webinar को अटेंड कर सकते है आपको placement के लिए कैसे preparation करनी चाहिए इसका एक पुरा roadmap आपको बताएंगे स्टार्टिंग आपको first year से लेके placement तक आपको कैसे preparation करनी चाहिए यह सारी चाहिए आपको इस webinar में बता दी जाएगी और आप internship के लिए आप internship जब first year second year में जातो second year तक आपको internship करनी होती है तो internship आप कैसे ले सकते हो देखो यहाँ पे local internship करके जो भी आप certificates ले सकते हो बड़ उतना impact नहीं provide करता है लेकिन जब अगर आप एक अच्छी company से internship बगेरा करते हो तो वो internship जो है आपके placement के लिए काफी helpful होता है तो अच्छी company से आप internship करोगे तो definitely वो as per your placement जब आप resume में वो internship अगर आप वहाँ पे enter करते हो तो वो सारी चीजे जो है resume का भी जो impact वो काफी बढ़ा देता है तो internship भी आपको अच्छे company से कैसी करनी चाहिए यह सारी चीजे आपको इसमें बता दी जाएगी and how to prepare for the placement interview placement interview के लिए कैसे preparation करनी चाहिए जैसे मैंने बताया starting में 20 LPA, 24 LPA अगर ऐसे placement के लिए अगर आपको जाना है तो multinational companies वहाँ पे interviews होते हो बहुत सारे rounds होते technical rounds फिर ऐसे बहुत सारे rounds होते जो आपको आगे इस webinar में आपको बता दिया जाएगा कि कौन-कौन से round होते हैं और हर एक round के लिए आपको कैसे preparation करनी चाहिए यह सारी चीजे जो है आपको इस webinar में आपको बता दी जाएगी and हर एक चीज आप सभी students को मैं बता दू कि यह webinar जो है कौन-कौन से students attend कर सकते engineering के first, second और third year सारे students जो है इस webinar को attend कर सकते engineering भी MSTCT complete किया है वो सारे students जो है इसके लिए even diploma वाले students भी जो है इस webinar को attend कर सकते देखो आप अभी first year में हो mostly जितने भी सारे students है अभी आप first year में हो अभी देखो आपके जो parents है आपके parents की भी हाँ से काफी expectation बढ़ जाती है आपके parents देशाते है कि आप जो है अच्छी job हसील करो या फिर अपने life में अपने career में एक अच्छी placement या फिर एक high profile job आपके पास हो तभी आपके parents भी satisfy हो सकते हैं अभी तक आपके parents ने काफी hard earn money आपके उपर लगाए तो ऐसा ना हो कि 4 साल के बाद आप जो है 20-25 जार की job कर रहे हो तो at least आपको जो है आपके parents के लिए जो है return back करना है तो आपको जो है अभी से महनत करनी पड़ेगी आपको एक अच्छा package hustle करना है तो अभी से आपको hard work करना पड़ेगा first year से ही आपको hard work करना पड़ेगा अभी importance of this webinar आपको सबसे पहले तो यह बता जाएगा कि high paying jobs in MNC MNC मतलब multinational companies इन सब में आपको कैसे placement मिल सकती है इसके लिए आपको क्या-क्या करना चाहिए first year, second year, third year में आपको कैसे क्या-क्या करना चाहिए क्या-क्या चीजे, क्या-क्या skill आपको आनी चाहिए यह सारी चीजे आपको webinar में बता दी जाएगी एक proper roadmap रहेगा आपके placement preparation के लिए एक proper roadmap के उपर पूरा entire discussion होगा उसमें एड एक proper roadmap रहेगा internship के बारे में भी internship जो है, यह placement का party है अगर आप अच्छी company से internship करते हो, तो वहाँ से भी बहुत ऐसे भी होते हैं, कि जहाँ पर आप internship कर रहे हैं, वहाँ से जो है placement का offer later भी आ जाते हैं, तो internship को भी आपको उतनी importance देना है, जितना आप placement को importance देते हो, और about new skill and technologies, अभी कितना अपने artificial intelligence के बारे में सुना, data science के बारे में सुना, अब यह सारी new technologies आ रही है, और इसके वाज़े से competition काफी increase होते जा रहे हैं, तो इस competition में आपको कैसे survive करना है, अभी चार सार, अभी आपके इस webinar में बतागी जाएगी, तो इस webinar को आप register कर सकते हो, about speaker, जो यह webinar को conduct करने वाले उनकी माँ बात करों, तो 3V karma सर जिनको एक करोड का package मिल चुका है MNC company से, and अगर इनकी background की माँ बात कर लो, IIT Delhi से pass out है, computer science engineering मे, and all India rank 93rd, and second जो है नीरत सर, जिनको जो है placement offer मिल चुका है, Microsoft से, and IIT Madras से यह भी pass out है, and last जो है साशांग सर, जिनको इस रो से जो है placement offer मिला है, यह भी जो है IIT Bombay से, जितने भी सारे है top IITNs है, इनके थूँ जो है webinar कंड़क किया जा रहा है, तो definitely यह webinar आपके लिए काफी helpful होने वाल है, इस webinar का impact यह पड़ेगा कि आपको जो है एक proper guidance मिलेगा कि आप जो है 2024 LP की job आप जो है कैसे हासिल कर सकते हो, अपनी dream job जो है कैसे ले सकते हो, देखो एक normal job होता है, एक high profile job होता है तो normal job जो है mostly 90% of the students को normal job मिलती है जहाँ पर आपको 20 से 25 से अलेरी मिलती है जहाँ पर आपको 4 से या फी 5 लग का package आपको देखने को मिलेगा लेकिन high profile job जो है 1% students को ही मिलती है अगर वो 1% student में आप जाना चाते हो तो definitely आप इस webinar के लिए register कर सकते हो, last time जो है more than 500 students ने इस webinar को attain किया था, उन सभी students को काफी help मिली है इस webinar से आपको भी मिल सकती है, तो आप भी इस webinar को register कर सकते हो, thank you so much मिलते हैं फिर ऐसी एक next video में